ओ आज योग निंद्रा विधि को आरंभ करने जा रहे हैं। वो पुरातन है, हमारे ऋषि मुनियों की देन है। उससे अनेक प्रकार की बीमारियां जिससे हम त्रस्त रहते हैं, B P, शुगर, diabetes, hypertension, वो तो साथ दूर होंगी ही। उसके अलावा हम कंसंट्रेट बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे। ये विधि जो मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, ये विधि मैंने आदरणीय दिनेश जी से, भारतीय योग संस्थान से एवं कुछ और विद्वानों से ग्रहण की है। थोड़ा बहुत मैंने इसमें अपना अनुभव भी डाला है। ये विधि आप चलते हुए ना करें, मोटरसाइकिल चलाते हुए, कार चलाते हुए ना करें, बैठकर या लेटकर कर सकते हैं। योग निंद्रा की विधि एक ऐसी विधि है जो पूर्ण रूप से वैज्ञानिक है, हमारी कंसंट्रेशन की पावर को बढ़ाती है। आइए विधि को आरंभ करते हैं। इसमें हम सभी इंद्रियों का संकोचन करेंगे। आप सबसे मेरा आग्रह है कि आप लेट जाएं। सर्वप्रथम अपनी दोनों आंखें कोमलता से बंद कर लीजिए। पैरों में सुविधाजनक दूरी कर लें। दोनों हाथों को कमर के आसपास रख लें। पैर एक दूसरे को छुएं ना, हाथ कमर को ना छुएं। अब आप सभी इंद्रियों का अंदर की तरफ संकोचन करेंगे, सिर्फ कान को मेरी तरफ लगाएंगे। अब मैं जो भी बोलूँगा आपको मन की आंखों से देखना है। किसी भी प्रकार से आंखें खोलकर किसी भी अंग को नहीं देखना है। तीन बार ओम की ध्वनि के साथ आरंभ करेंगे। मन ही मन ओम की ध्वनि आपने करनी है। ओ ओ ओ। इस विधि द्वारा आप किसी भी उद्देश्य को प्राप्त कर सकते हैं। तो जो भी आप जीवन में करना चाहते हैं उसका संकल्प अपने अंदर लें। तीन बार उन्हीं शब्दों को बार बार दोहराएं जो आप जीवन में करना चाहते हैं। विधि को आरंभ करते हैं। दाएं पैर का दायां अंगूठा देखें, दाएं पैर की प्रथम उंगली को देखें, दाएं पैर की दूसरी उंगली को देखें, दाएं पैर की तीसरी उंगली को देखें, दाएं पैर की सबसे छोटी उंगली को देखें। दाएं पैर के अग्रिम भाग को देखें। दाएं पैर की सभी उंगलियों के पिछले भाग को देखें। दाएं पैर के तलवे को देखें। दाएं पैर की एड़ी को देखें। दाएं पैर के टखने को देखें। दाएं पैर की पिंडली को देखें। दाएं पैर के घुटने को देखें। दाएं पैर की जंघा भाग को देखें। बाएं हाथ की अंगूठे को देखें। बाएं हाथ की प्रथम उंगली को देखें। दाएं हाथ की मध्यमा को देखें। दाएं हाथ की तीसरी उंगली जिसको अनामिका रिंग फिंगर कहा जाता है उसको देखें। दाएं हाथ की सबसे छोटी उंगली को देखें। दाएं हाथ की हथेली को देखें। दाएं हाथ की कलाई को देखें। दाएं हाथ के कोहनी के ऊपरी भाग को देखें। दाएं हाथ के कंधे को देखें। बाएं पैर के अंगूठे को देखें। बाएं पैर की प्रथम उंगली को देखें। बाएं पैर की दूसरी उंगली को देखें। बाएं पैर की तीसरी उंगली को देखें। बाएं पैर की सबसे छोटी उंगली को देखें। बाएं पैर के अग्रिम भाग को देखें। बाएं पैर की उंगलियों के पिछले भाग को देखें। बाएं पैर के तलवे को देखें। बाएं पैर की एड़ी को देखें। बाएं पैर के टखने को देखें। बाएं पैर की पिंडली को देखें। बाएं पैर के टखने को देखें। बाएं पैर के जंघा भाग को देखें। बाएं हाथ के अंगूठे को देखें। बाएं हाथ की प्रथम उंगली को देखें। बाएं हाथ की मध्यमा उंगली को देखें। बाएं हाथ की तीसरी उंगली जिसको अनामिका कहा जाता है उसको देखें। बाएं हाथ की सबसे छोटी उंगली को देखें। बाएं हाथ की हथेली को देखें। बाएं हाथ की कलाई को देखें। बाएं हाथ के कोहनी के ऊपरी भाग को देखें। बाएं हाथ के कंधे को देखें। पेट को देखें। नाभि को देखें। नाभि के पीछे देखें। रीढ़ की हड्डी को देखें। पेट में दोनों गुर्दों की संरचनाओं को देखें। आमाशय को देखें। पूरे पेट को देखें। छाती को देखें। छाती के मध्य देखें। फेफड़े देखें। फेफड़ों की संरचनाओं को देखें। हृदय को देखें। हृदय के पीछे देखें। कंठ को देखें। पूरे कंठ को देखें। कंठ में श्वास नली को अनुभव करने का प्रयास करें। कंठ में आहार नली को देखने का प्रयास करें। गर्दन को देखें, कंधे के पिछले भागों को देखें, पीठ को देखें, कमर को देखें, दोनों नितंबों को देखें, घुटने के पिछले भागों को देखें, पिंडलियों को देखें, सर को देखें, पूरे सर को देखिए, माथे को देखें, दाईं आईब्रो को देखें, बाईं आईब्रो को देखें, दोनों आंखों के मध्य भरकुटी में देखें, दाईं पलक को देखें, बाईं पलक को देखें, दाईं आंख को देखें, बाईं आंख को देखें, नासिका के ऊपरी भाग को देखें, दाईं नासिका को देखें, बाईं नासिका को देखें, ऊपर वाले होठ को देखें, नीचे वाले होठ को देखें, ठोड़ी को देखें, दाएं गाल को देखें, बाएं गाल को देखें, दाएं कान को देखें, बाएं कान को देखें, दांतों को देखें, जिह्वा को देखें, पूरे शरीर को देखें, ऊपर से लेकर नीचे तक, नीचे से लेकर ऊपर तक पूरे शरीर को देखें। दोनों टांगों को देखिए, दोनों भुजाओं को देखें, पेट, कमर, छाती, पीठ को देखें, पूरे शरीर को देखें। पूरे शरीर को ढीला छोड़िए, ढीला छोड़ें। दोनों पैरों को ढीला करें, दोनों घुटनों को ढीला करें, नितंब ढीले छोड़िए, दोनों भुजाओं को ढीला छोड़ें, पेट, कमर ढीली ढीली छोड़िए, अत्यंत ढीली। दोनों भुजाओं को ढीला करें, ढीला छोड़िए, कंधों को ढीला करें, कंधे ढीले, गर्दन की नसें ढीली ढीली ढीली, पूरा शरीर ढीला, पूरा शरीर ढीला। शरीर का सारा वजन मां धरती की गोद में, शरीर का सारा वजन मां धरती की गोद में। सारी चिंताएं, व्यथाएं, परेशानियां मां के हवाले कीजिए, वो सब संभाल लेंगी। आप केवल उनकी गोद में सर रखकर लेट जाइए, लेट जाइए। आप माँ की गोद में सुरक्षित, पूर्ण रूप से सुरक्षित, पूर्ण रूप से सुरक्षित, चिंता मुक्त, भय मुक्त, परेशानी मुक्त, केवल लेट जाइए। माँ की गोद में आप सुरक्षित, पूर्ण रूप से सुरक्षित, सुरक्षित, पूर्ण रूप से सुरक्षित। अब ऐसा अनुभव करें कि जैसे आप किसी रेगिस्तान में हैं, चारों तरफ गर्मी का कहर है, आप गर्मी के कारण तप रहे हैं, झुलस रहे हैं, गर्मी से परेशान हो रहे हैं, पूरा शरीर गर्मी से तरबतर हो रहा है। अब ऐसा अनुभव करें कि आप किसी ठंडे प्रदेश में हैं, कड़कड़ाती ठंड के अंदर आप ठिठुर रहे हैं, आपके दांत खिटखिटा रहे हैं, आपको बहुत ठंड लग रही है, अत्यधिक ठंड। अब ऐसा अनुभव करें कि आप समुंदर के किनारे हैं, जहां तक नज़र दौड़ाते हैं वहां तक केवल और केवल जल ही जल दिखाई देता है, चारों तरफ केवल जल। अब ऐसा अनुभव करें कि आप किसी पर्वत पर चढ़ रहे हैं, चढ़ते ही जा रहे हैं, चढ़ते ही जा रहे हैं। अब ऐसा अनुभव करें कि आप बारिश में भीग रहे हैं, पूरे भीग चुके हैं, बारिश की बूंदें आपके ऊपर टप टप करके गिर रही हैं। अब उस क्षण को याद करें जब आपको अत्यधिक खुशी मिली थी, सबसे ज़्यादा खुशी मिली थी, आप खुशी के मारे नाच रहे थे, आनंद विभोर हो रहे थे। अब उस क्षण को याद करें जब आप सबसे ज़्यादा परेशान थे, दुखी थे, आप दुख के मारे रो रहे थे, उस क्षण को याद करें।
शांत हो जाए, शांत, शांत हो जाए, शांत, शांत हो जाइए, शांत, शांत, शांत हो जाइए। अब ऐसा अनुभव करें कि आप अपने शरीर को छोड़कर बाहर जा रहे हैं। आप अपने शरीर से अलग होकर दूर से अपने शरीर को निहार रहे हैं। जैसे आप दूसरे व्यक्ति के शरीर को निहारते हैं, ठीक उसी प्रकार आप अपने शरीर को निहार रहे हैं। एक साक्षी की भांति अपने शरीर को निहार रहे हैं। आप अनुभव कर पा रहे हैं कि आप इस शरीर से अलग हैं, जुदा हैं। आप हैं तो ये शरीर है, आप नहीं तो इस शरीर का कोई मूल्य नहीं। आपके बिना यह शरीर केवल और केवल मिट्टी के समान, केवल और केवल मिट्टी के समान। आप ऊर्जावान हैं, तेजवान हैं। आप किसी भी कार्य को करने में सक्षम हैं। कोई भी कार्य आपके लिए असंभव नहीं। आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। आप निर्भीक, पूर्ण रूप से निर्भीक। आपके अंदर कोई डर नहीं, कोई भय नहीं, ना किसी व्यक्ति से, ना स्थान से, ना मृत्यु से। आप निर्भीक, आप प्रेमवान, क्षमावान। आपके अंदर कोई कटुता नहीं, घृणा नहीं, बैर नहीं। केवल शांति और प्रेम, केवल शांति और प्रेम। आप परम पिता परमात्मा की परम संतान, परम संतान। आप हवा में तैर रहे हैं, तैरते ही जा रहे हैं, पक्षियों की भांति उड़ रहे हैं, उड़ते ही जा रहे हैं। चलिए साधक, हवा में उड़ते हुए पक्षियों की तरह वायु मार्ग से ऋषिकेश चलते हैं। ऋषियों की पावन भूमि ऋषिकेश, ऋषियों की तपोभूमि ऋषिकेश, जहां कण कण में प्राण ऋषिकेश, कण कण में ऊर्जा ऋषिकेश। बाबा नीलकंठ की छांव में ऋषिकेश, लक्ष्मण झूला ऋषिकेश, माँ गंगा की आरती का मनोरम दृश्य ऋषिकेश, जहाँ ओम का गुंजायमान ऋषिकेश, गायत्री मंत्र का गुणगान ऋषिकेश, माँ गंगा की गोद पिता हिमालय का आच्छादन, माँ गंगा की गोद पिता हिमालय का आच्छादन। कटी भाग तक अपने आप को माँ गंगा की गोद में समर्पित करें। दोनों हाथों में गंगा जल भर लें। उन चेहरों को अपने आंखों के सामने लाएं जिनसे आप घृणा करते हैं, नफरत करते हैं। एक एक करके उनको माफ कर दीजिए। माँ पवित्र गंगा की गोद में उन सबको माफ कर दीजिए। आपने सबको माफ कर दिया। अब आंखें बंद करके हर हर गंगे के उद्घोष के साथ माँ गंगा की पवित्र गोद में डुबकियाँ लगाते जाइए, लगाते जाइए, लगाते जाइए। निर्मल पवित्र शांत होते जाइए, निर्मल पवित्र शांत होते जाइए। माँ गंगा की गोद में डुबकियाँ लगाते जाइए, लगाते जाइए, लगाते जाइए। निर्मल पवित्र शांत होते जाइए, निर्मल पवित्र शांत होते जाइए, निर्मल पवित्र शांत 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 हो जाइए। शांत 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 हो जाइए। शांत।
शांत शांत। जो भी आप जीवन में करना चाहते हैं उस संकल्प को फिर से तीन बार दोहराइए। मन ही मन तीन बार दोहराइए। दोबारा से अपने शरीर में लौट आइए। दोनों पैरों में प्राणों को अनुभव करें, दोनों टांगों में प्राणों को अनुभव करें, दोनों भुजाओं में प्राणों को अनुभव करें, पेट, कमर, छाती, पीठ, कपाल में प्राणों को अनुभव करें। लौट आइए, लौट आइए अपने शरीर में। अब जब भी आप उठना चाहें उठ जाएं, लेकिन आंख खोलने से पहले दोनों हथेलियों को मलते हुए जो ऊर्जा शक्ति अभी हमने प्राप्त की है उसको पूरे मुखमंडल पे धारण करें, पूरे शरीर पे धारण करें। फिर दोनों हथेलियों को आंखों के आगे ले आएं और फिर बड़ी कोमलता से आंखों को खोलिए, अत्यंत कोमलता से। इस प्रार्थना के साथ कि प्रभु आपका दिन मंगलमय करे, जीवन मंगलमय करे, आप सदैव खुश रहें, आप हर प्रकार से जिंदगी का हर उद्देश्य पूर्ण करें। ओम शांति शांति शांति। ओम।